और फिर जहाँ से जाओ, खाली नहीं। आदेश है भगवान का, चलो मेरे नाम गुण कीर्तन का उपदेश करो, जितना तुममें हम सामर्थ्य दिए सबका मंगल करो, उद्धार करो, क्योंकि अन्न पाया है। गृहस्थ में पैदा हुए हो, गृहस्थ से ही पोषण हुआ है, गृहस्थ से ही अब भी ये सब गृहस्थों के द्वारा ही दिया हुआ है। हम भले कहें भगवान तो इस रूप में आके भगवान ही तो दे रहे ना, तो फिर भगवान ही इधर से बुलवा रहे, करो सेवा करो जन समुदाय की। तो ये मत समझो कि कोई विपत्ति, ये देखो खेलने वाले, युद्ध करने वाले अगर घाव की चिंता करें कि अगर कहीं खेले तो कहीं चोट न लग जाए तो घर बैठो, आओ घर में, फिर वृंदावन धाम नित्य बिहार में अपने शरीर को पूरा करो और प्रभु के घर बैठ जाओ। कोई खेल की, वही तो हम सिखा रहे हैं। अब खेलना भी चाहते हो, बड़ा मनोरंजन, और डरते भी हो कि चोट न लगे, तो ये खेल ऐसा नहीं, बिना चोट के नहीं निकलोगे। हम्म, खेल है, पुत्र मेरा, पति मेरा, परिवार मेरा, तो कर्म किसके फिर भोगो। जो जीव जितने क्षण के लिए आए, जो विधान आपके कर्म के अनुसार जितना, कहीं धोखेबाजी नहीं, एक सेकंड का भी कहीं धोखा नहीं हो सकता। प्रभु सर्वज्ञ सर्वशक्तिमान वो ठीक निर्णय करते हैं। विपत्ति किसे कहते हैं हमें समझ में नहीं आता। हनुमान जी ने बताया वो विपत्ति कहते हैं। का हनुमंत विपत्ति प्रभु सोई, जब तो सुमिरन भजन न होई। ये है, यही है, तभी परेशान हो, निरंतर ये है। तो ललकार विपत्ति को क्या करेगी तू? शरीर नष्ट करवाएगी, क्या करेगी? ये तो नष्ट ही होगा, अजर अमर थोड़ी है। और मेरा स्वरूप नैनम छिंदंत शस्त्राणि नैनम दाति पावका न चैनम क्लेदयंत्यापो न शोष्यति मारुता। न आग में ता, ताकत है, न किसी दिव्यास्त्र में ताकत है, क्योंकि अविनाशी स्वरूप है। लौटो, बाहर से लौटो, घर में सुरक्षित हो जाओगे। स्वरूप में आओ, भगवदानंद में आओ। काहे कोई सब चिंता इतनी फैलाए हो? नाम जप करो। भगवान को चिंता है तुम्हें पैदा किया इस सृष्टि में, तो तुम हाथ हिला लेते हो, इसलिए तुम्हारे लिए रास्ता कि करो। अगर हिलाने लायक नहीं हो हाथ पैर, चलने लायक नहीं हो, तो भूखे नहीं मरने देगा। कितने ऐसे जीव सृष्टि में हैं। देखो, अजगर को अगर एक कुंतल मांस चाहिए पचाने के लिए तो भूखों मर नहीं पाएगा। हाँ, दो चार दस दिन पंद्रह दिन जितने तक जीवित, फिर कोई फंस जाएगा उसके सामने और उसे ले जाएगा, फिर दस पंद्रह दिन के लिए। सबको, पूरी सृष्टि को देखो ना, जिसको जो चाहिए जितना चाहिए आहार परिपक्व। आप जंगलों में देखो, आप अपने घर पशु पाल के उतना स्वस्थ नहीं रख सकते जितना भगवान के सहारे वो स्वस्थ है। रहीमन बहु भेषज करत व्याधि न छाड़त साथ, और खग मृग बसत अरोग बन, क्योंकि हरि अनाथ के नाथ। देखो ना, सुंदर सुंदर श्रृंगार किए हुए ऐसे पक्षी कि आप रंग भर नहीं सकते जैसे भगवान ने भरा, एकदम स्वस्थ भगवान के, भगवान सबको आभरण पोषण करते हैं, आपके भी परिवार का कर रहे हैं, वही कर रहे हैं, पर आपने कर्ता अपने को मान रखा है, इसलिए कर्म के अधीन होकर अब आपको दुख सुख भोगना पड़ रहा है। भगवान के अधीन हो जाओ तो कर्म को नष्ट कर देंगे और आप सदैव परम सुख को प्राप्त हो जाएँ। इसीलिए तो महात्मा जन जो अपने हृदय में अनुभव किया पर ये बातें तभी समझ में आएँगी जब आपके आचरण पवित्र होंगे, जब आपका भोजन पवित्र होगा, जब आप नाम जप करेंगे। नहीं तो ये चिंता मिटाने की दवा भगवान का चिंतन है। जब तक भगवान का चिंतन नहीं करोगे तब तक कहीं सुख शांति की प्राप्ति नहीं हो सकती। डरो मत यार, डरो मत, कोई चिंता तुम्हें नहीं सता सकती। भगवान को छोड़ दिया इसलिए परेशानी है। देखो ये विनाश इसका अब बार बार समझाते, ये संसार कसाई वाला है, इसका कसाई काल है, कोई नहीं बचेगा, सबको काटेगा वो। फंस गए हो, पक्की बात समझ लो। नहीं समझ में आ रहा? समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? जैसे पशु आदि कसाई वाड़े में पहुँच जाए, वो चाहे खरीद के ले जाए, चाहे ज़बरदस्ती ले जाए, चाहे चुरा के ले जाए, तो चारा तो देगा ही अगर दस दिन बाद नंबर आना है तो चारा दे रहा है तो इसका मतलब समझो वो प्यार कर रहा है। दसवें दिन उसका नंबर है कि ये सब इतना हटने के बाद वो ऐसे ही हम तुम हैं, <laughs> दूध दही खाओ, खूब फल फूल खाओ, चक शरीर बनाओ, और काल टाइम केवल देख रहा है, टाइम फिट हुआ, बोले चलती कार में आग लग गई, पाँच लोग जल गए, किसी ने कहा काल ने मार दिया, बोले अचानक वो तो एक्सीडेंट हुआ, बीस लोग मर गए। अरे हम कुछ नहीं, अभी नहा धो के बैठे थे भोजन के लिए, क्या वो बोले दिल फेल हो गया। वो बख्शेगा नहीं किसी को नहीं। समय, काल माने समय होता है, तुम्हारा निर्धारित समय है और तुम काल रूपी कसाई वाड़े में पैक हो चुके हो। इसीलिए कहा जाता है कि भवकूप में गिर गए, बचा सकता है तो हरि बचा सकता है। तो क्या भजन करने वालों की मृत्यु नहीं होती क्या? बोले नहीं। कैसे? जीते जी शरीर राग रहित हो गए तो उनका शरीर ऐसे छूटता है जैसे विशाल हाथी के गले से रायबेल की माला। रायबेल एक सुगंधित नहीं होता फूल इतना। अब रायबेल की छोटी सी माला गले में पड़े, टूट के गिर जाए, हाथी को पता चलेगा क्या? तो जन्मत मरत दुशाह दुख होई, वो भक्त को नहीं पता चलता। वो भगवान की लीला में वो ऐसे डूबा रहता है। कब शरीर छूटा जैसे स्वप्न, शरीर छूट गया और दिव्य रूप में भगवान के पास। इसीलिए एक उपाय है हरिशरणम, भगवान का भजन। नहीं तो यहाँ कोई चिंता रहित हो तो मैं बता दूँ, कोई चिंता रहित हो, सबको नाना प्रकार तुम्हारी तुम्हारे हिसाब से। एक आदमी सोचता है अगर एक लाख रुपया मिल जाए ना काम चल जाए। एक आदमी सोचता है एक लाख से क्या होगा, एक करोड़ चाहिए। एक आदमी सोचता है एक हजार करोड़ मिले तब कोई बात बनेगी। और एक है कि एक हजार करोड़ में भी तृप्त नहीं है। अब देखो ना आंख उठा के, तृप्ति है कहाँ? संतोष रूपी धन में। जथा लाभ संतोष सदा काहो मेरे नाथ जैसे आप राधा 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 राधा। कौन सी विपत्ति है? हमारी मानी हुई सारी विपत्तियाँ हैं। कौन सी विपत्ति? हमें बताओ कि ये विपत्ति है। हमने किसी, देखो अभी तो समझ में नहीं आता, मुर्गा पकड़ा, तुमने टांग तोड़ दी। और जब तुम्हारी टांग तोड़ेगा काल, जब तुम्हारी टांग तोड़ेगा ना, तब आप कहो, गाली दोगे। उस समय तुम्हें याद नहीं आ रहा था? वो बेचारा जबान निकाल रहा था, तुम गला, अब वो गला मरोड़ रहा है, तुम जबान निकालो। अवश्य में भोक्तव्यम कृतम कर्म शुभाशुभम। बड़ा आनंद आ रहा था चार लोग मिलकर किसी पशु को भूंजने में। अब तुम्हें काल भूंजेगा, पैक गाड़ी, लॉक शीशा।